नमस्कार, हमर chhattisgarh के इस खास बुलेटिन में आपका बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंशिका पाठक। बात करेंगे chhattisgarh से Rajya Sabha जा सकते हैं Chintamani Maharaj, ये बड़ी खबर आ रही है। Chintamani Maharaj के नाम की चर्चा तेज हो चुकी है। विधानसभा चुनाव के दौरान BJP में वापसी हुई थी। chhattisgarh में है Rajya Sabha की एक सीट। अभी सरोज पांडे chhattisgarh से Rajya Sabha सांसद हैं। 2 अप्रैल को खाली हो रही है Rajya Sabha सीट और चिंतामणि का नाम सामने आ रहा है। Chintamani Maharaj का नाम सामने आ रहा है और Rajya Sabha भेजे जाने की खबर भी जोरों पर है।
सबसे अटकलें लगाई जा रही है कि अगर मान लीजिए लोकसभा का नहीं होता Rajya Sabha मौका मिलेगा तो?
अब उसको पार्टी तय करेगी। ये यहाँ पर व्यक्ति महत्व नहीं रखता। पार्टी जिसको भी तय करेगी वो सर्वे करा रहे हैं उस आधार पे जो भी तय होगा उस आधार पर तय होगा। इसमें कोई ऐसा विषय नहीं रहता है कि इस व्यक्ति को ही देना है, जो जिताऊ होगा उसी को देंगे।
मगर आपके कहने का मतलब है कि अगर पार्टी अगर आपको टिकट देती है Rajya Sabha चुनाव Rajya Sabha के लिए तो आप जाएँगे उसमें?
पार्टी का जो भी आदेश होगा उसको सिरोधार्य करना वही मेन होना चाहिए। पार्टी का जो निर्देश होगा, अगर हम BJP में हैं अभी तो पार्टी का जो निर्देश होगा उस निर्देश को पालन करना होगा। टिकट मिले तो भी, नहीं मिले तो भी हमको पार्टी के लिए काम करना है।
तो Chintamani Maharaj chhattisgarh के संत गहिरा गुरु के बेटे हैं। सरगुजा संभाग में संत समाज के अनुयायी अंबिकापुर, लुंड्रा, सामरी, पथलगांव, जशपुर, कुनकुरी और बिलासपुर के रायगढ़ विधानसभा क्षेत्रों में हैं। प्रदेश भर में उनके समाज के अनुयायी हैं। ऐसे में BJP में जब उन्होंने प्रवेश किया था तभी से ही ये कहा गया कि काफी असर, काफी प्रभाव देखने को मिल सकता है और विधानसभा चुनाव में बहुत असर दिखाई भी दिया। हालांकि अगर Chintamani Maharaj की बात करें तो उन्होंने इससे पहले कांग्रेस में भी रहकर कई बड़े कार्य किए, लेकिन उन्होंने चुनाव के ठीक पहले कांग्रेस छोड़ BJP में शामिल हो गए थे। संवाददाता साथ जुड़ गए हैं अभिषेक शुक्ल। अभिषेक, अब माफ कीजिएगा, अभिषेक शुक्ल हमारे न्यूज एडिटर हमारे साथ जुड़ गए हैं। अभिषेक जी, Chintamani Maharaj का सीधे तौर पर Rajya Sabha में जाने को किस तरीके से देखा जाए, इसके मायने क्या निकाले जाए? हालांकि जब वो कांग्रेस छोड़कर BJP में आए थे तभी ये कहा जा रहा था कि उनको ये ऑफर दिया गया होगा।
देखिए, Chintamani Maharaj का नाम सबसे प्राथमिक लिस्ट पर है, चर्चा में है कि उनको छत्तीसगढ़ की जो एकमात्र Rajya Sabha सीट खाली हो रही है, जिसमें अभी सरोज पांडे हैं, दो अप्रैल को ये सीट खाली हो रही है, उसमें Chintamani Maharaj को भेजा जा सकता है। Chintamani Maharaj को सिर्फ पॉलिटिकल के तौर पर नहीं देखा जा सकता, चुनाव लड़ते रहे हैं, विधायक थे कांग्रेस से, बीजेपी बीजेपी से भी, उससे पहले बीजेपी में थे।
हम्म।
लेकिन सबसे बड़ी बात है कि समाज के प्रमुख हैं, यहाँ के एक समुदाय है, गहिरा गुरु हैं, उनके बेटे हैं, तो एक समुदाय विशेष में इनकी बहुत पैठ है, इनके बड़े संख्या में अनुयायी हैं। यही वजह है कि बीजेपी ने हाथों हाथ लिया था जब ठीक चुनाव के पहले इनको टिकट नहीं मिली थी और टिकट कटने के बाद ये बीजेपी में आ गए थे। हालांकि तब लोकसभा चुनाव लड़ने की बात उन्होंने कही थी, शर्त रखी थी, लेकिन तब जो भी बातचीत हुई हो, आश्वासन मिला हो, लोकसभा चुनाव नहीं तो Rajya Sabha. अब Rajya Sabha चुनाव को लेकर बीजेपी उनको भेजने भेज सकती है, ऐसी चर्चाएं चल रही हैं। सबसे पहला नाम उन्हीं का चल रहा है Chintamani Maharaj का, कि उनको Rajya Sabha से भेजा जा सकता है और इसके जरिए एक बड़े वर्ग को साधने की कोशिश बीजेपी यहां पर कर सकती है। तो लोकसभा चुनाव का आश्वासन उनको पहले ही मिला हुआ था। ऐसे में Chintamani Maharaj को अगर लोकसभा की टिकट नहीं देना चाह रही बीजेपी तो Rajya Sabha से भेज सकती है, क्योंकि उनकी खासी पैठ है समुदाय विशेष में, उनके अनुयायी बड़ी संख्या में है और इसका फायदा बीजेपी को मिल सकता है आने वाले लोकसभा चुनाव में भी।
हाँ।
तो इस इन तमाम चीज़ों को देखते हुए बीजेपी चाह रही है कि Chintamani Maharaj को Rajya Sabha भेजा जाए। हालांकि Chintamani Maharaj से जब बात की तो उन्होंने हाँ या ना दोनों बातों से इनकार किया। उन्होंने कहा कि पार्टी नेतृत्व जो तय करेगा। अभी हाल में ही ओम माथुर के साथ जो बैठक हुई थी उसमें बताया जा रहा है उनके नाम की चर्चा हुई है और Chintamani Maharaj को भी बुलाकर बातचीत की गई है इस मसले पर, यह भी चर्चाओं का बाजार गर्म है।
हम्म। जी।
तो Chintamani Maharaj का नाम बहुत तेजी के साथ Rajya Sabha के लिए उठा है और पंद्रह तारीख नामांकन की अंतिम तिथि है और दो चार दिनों का सस्पेंस है, तमाम चीजें साफ हो जाएंगी।
बिल्कुल अभी हाँ। अभी कुछ भी कहने से वो बच रहे हैं, लेकिन पता चल ही जाएगा, इसका इंतजार करना होगा। बहुत शुक्रिया अभिषेक जी, आपने विस्तार से बताया मायने भी और जिस तरीके से Chintamani Maharaj को लेकर चर्चा थी उस चर्चा को अब मुहर लगने वाली है, कुछ ही दिन का इंतजार है। आगे बढ़ेंगे। बिलास।